हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल StudyOn। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपको देखिए, आप आज की इस वीडियो में आपको छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी के जो है क्लास बीएससी फर्स्ट ईयर का पार्ट वन, जी हाँ, आपको सब्जेक्ट जो आपका बॉटनी है उसका फर्स्ट पेपर का संपूर्ण सॉल्यूशन इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। साथ ही स्टूडेंट्स हम आपको बताएंगे आप इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहे। और स्टूडेंट्स आपको बता दें कि आपके सभी पेपर के सॉल्यूशन हमारे चैनल पर अपलोड किए जा रहे हैं और साथ ही कुछ पेपर के अपलोड किए जा चुके हैं, तो उन्हें देखने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कॉमेंट बॉक्स में जाकर पिन कॉमेंट बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है, वहाँ आप क्लिक करके आपके सारे क्वेश्चन पेपर के आंसर देख सकते हैं जो अपलोड हो चुके हैं। साथ ही देखिए, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए स्टूडेंट्स, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपके पेपर के सॉल्यूशन की, तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो चलिए बच्चों वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, आपको ये आपके जो है आपका बीएससी फर्स्ट ईयर का पार्ट वन सब्जेक्ट बॉटनी का पेपर नंबर फर्स्ट है आपका। तो चलिए देख लेते हैं आपके कुछ पहले हम आपको पूरे क्वेश्चन दिखाएंगे, फिर उसके बाद हम पूरे इसके आंसर आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो देखिए, फर्स्ट में वायरस पर आपको निबंध लिखना है, लेख। इसके बाद आपको कोई भी वायरस हो सकता है आपका। इसके बाद आपको देखिए, इसके अथवा में आपको साइनोबैक्टीरिया नील हरित शैवाल को विस्तार से समझाने को कहा गया है। इसके बाद आपको देखिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में आपको देखिए ओडोगोनियम का आपको जीवन चक्र समझाना है। इसके साथ आपको पाइसिलिया पाइसाइफोनिया का आपको जीवन चक्र समझाना है। इसके बाद स्टूडेंट्स आपको देखिए question number three, question number three में आपको पेजाइना का प्रजनन समझाने को कहा गया है, साथ ही आपको पक्सीनिया का प्रजनन समझाना है। इसके बाद स्टूडेंट्स आपको देखिए question number four, question number four में आपको देखिए, देखिए हेपे कोई हेपेटी कोपोसोडा का विश्लेषणात्मक आपको उद्घाटन करना है। उसके बाद इसके और में आपको देखिए ब्रायोसिटा, ब्रायोसोडा को आपको स्पष्ट करना है। साथ ही स्टूडेंट्स आपको क्वेश्चन नंबर फाइव जो आपका जो लास्ट क्वेश्चन है इसमें आपको पूछा गया देखिए रहसीनिया रहनिया का बाह्य आकाशिक तथा आंतरिक संरचना आपको बतानी है। साथ ही आपको मर्सिलिया का एक जो है बाह्य आंतरिक और आंतरिक संरचना आपको बताने को कही गई। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको कोई टोटल पांच क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चलिए इसके आंसर अब हम देख लेते हैं। इसके को देखिए पूरे आंसर हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में आपको देखिए कोई वायरस पे आपको जो है, जो है निबंध लिखना था, लेख लिखना था। तो देखिए इस तरीके से हमने कोरोना, कोरोना वायरस का आपको जो है फिलहाल में जो है अभी बहुत चल रहा है उसका जो है हमने आपको यहाँ जो है लेख आपको प्रोवाइड करवाया। तो कुछ इस तरीके से आपको सबसे पहले पॉइंट लिखना है कोरोना वायरस क्या है। तो इसमें आपको लिखना है देखिए कोरोना वायरस, ये कोरोना वायरस का संबंध वायरस से ऐसे परिवार तो जिसका संक्रमण से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या हो सकती है। इस वायरस से सबसे पहले कभी नहीं देखा गया। इस वायरस का संक्रमण दिसंबर में चीन के वुहान से शुरू हुआ था। आगे आपको लेना है देखिए डब्ल्यू ए ओ के मुताबिक बुखार, खांसी, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण है। अब तक इस वायरस से फैलने से रोकने वाला कोई टीका नहीं बना था, इस समय बन चुका है। आपको तो ये लाइन नहीं लिखनी, वायरस को रोकने वाला टीका बन चुका है, आपको ये लिख लेना है। इसके आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है इससे संक्रमण के फलस्वरूप बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना, गले में खराश जैसी समस्याएं उत्पन्न होती है।
यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, इसलिए इसे लेकर बहुत सावधानियां बरती जा रही है। देखिए आगे आपको लिखना है कुछ इस तरीके से, यह वायरस दिसंबर में सबसे पहले चीन में पकड़ा में आया था। इसके बाद दिसंबर आपका तो दो हज़ार आपका उन्नीस हो जाएगा स्टूडेंट्स, दिसंबर 2019 में चीन में पकड़ में आया था। इसके बाद दूसरे देशों में पहुंच गया, जाने की आशंका जताई जा रही है। यहाँ भारत में भी अभी जो कोविड की जो है आपको स्थिति चल रही है। इसके बाद आपको लिखना है इसके आगे देखिए, कोरोना से मिलते जुलते वायरस खांसी और छींक से गिरने वाली बूंदों के जरिए फैलते हैं। कोरोना वायरस अब तक चीन की उतनी तीव्र गति से नहीं फैल रहा जितना दुनिया के अन्य देशों में, जैसा कि भारत। इसके बाद आपको लिखना है देखिए, कोविड-19 का यह वायरस अब तक अब तक सत्तर से ज़्यादा देशों में फैल चुका है। कोरोना के संक्रमण से से बढ़ते खतरे को देखते हुए सावधानी बरतने की ज़रूरत है ताकि इससे फैलने से रोका जा सके। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना देखिए क्या है इससे बीमारी के लक्षण या कोरोना वायरस के लक्षण आपको लिखना है इसमें। तो देखिए कोविड-19 कोरोना वायरस से में सबसे पहले बुखार होता है, इसमें बात सूखी खांसी होती है और फिर कुछ हफ्ते बाद सांस लेने में परेशानी होने लगती है। इसके लक्षण आपको लिखने हैं। आगे आपको लिखना है इस लक्षणों का हमेशा मतलब यह नहीं है कि आपको कोरोना वायरस का संक्रमण है। कोरोना वायरस से गंभीर मामलों में निमोनिया, सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी, किडनी फेल होना और यहाँ तक कि मौत भी हो सकती है। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है देखिए बुजुर्ग या जिन लोगों को पहले से अस्थमा, मधुमेह या हार्ट की बीमारी है उनके मामले में खतरा गंभीर हो सकता है। जुकाम और फ्लू के वायरस में भी इसी तरह के लक्षण पाए जाते हैं। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है देखिए इससे बचाव के उपाय आपको लिखना है। कुछ अस्पताल में एंटीवायरल दवा का भी परीक्षण कर रहे हैं। आगे स्टूडेंट आपको उससे बचाव के उपाय लिखने हैं। देखिए आपको लिखना है फर्स्ट, स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से बचने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। दूसरा, इनके मुताबिक साबुन को हाथ से धोना चाहिए। अल्कोहल आधारित हैंड हैंड आपका हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल, हैंड रब या हैंड हैंड सैनिटाइज़र का आपको इस्तेमाल भी किया जाना चाहिए। इसके बाद आपको देखिए आपको लेकिन खांसते या छींकते समय नाक और मुंह रुमाल से टिश्यू पेपर से ढककर रखने चाहिए। आगे आपको लिखना है जिन व्यक्ति को कोल्ड या और फ्लू के लक्षणों से दूरी बनाकर रखनी चाहिए। साथ ही आपको अंडे और मांस का सेवन आपको देखिए अंडे और मांस का सेवन आपसे बचना चाहिए। इसके बाद जंगली जानवरों के संपर्क में आने से आपको बचना चाहिए। इस तरीके से आपको कोरोना वायरस पर जो है बच्चों कोई भी एक वायरस पर आपको लेख लिखने को कहा गया था। इस तरीके से आपको कोरोना वायरस पूरे यहाँ तक लेख लिखना है। इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होता है। क्वेश्चन के जो है आंसर में यदि आपको डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सक-, कर सकते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट को नेक्स्ट जो है क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। चलिए क्वेश्चन के बाद स्टूडेंट्स आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो। देखिए क्वेश्चन नंबर दो के अथवे का आंसर हमने आपको यहाँ प्रोवाइड करवाया। देखिए आंसर कुछ इस तरीके से आपको लिखना है। पॉलीसिफोनिया, जी हाँ पॉलीसिफोनिया आपको देखिए अथवे का आंसर हमने प्रोवाइड करवाया। आपको पॉलीसिफोनिया के बारे में लिखने को कहा गया था। देखिए आंसर आपको कुछ इस तरीके से लिखना है। पॉलीसिफोनिया फिलामेंट लाल शैवाल की एक प्रजाति है जिसकी ब्रिटिश द्वीपों के तट स्थलों पर लगभग तटों पर लगभग उन्नीस प्रजातियां हैं और दुनिया में भर में भर में लगभग दो सौ प्रजातियां हैं। ग्रीक ग्रीस, अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड में क्रेते सहित जी हाँ, इसमें जो है इसकी प्रजाति इन देशों में। इसके आगे आपको लिखना है इसके सदस्यों को कई सामान्य नामों से जाना जाता है। यह क्रम जो है आपको देखिए सेरेमिलस और परिवार जो है रोडो में मेलेसिस, इस तरीके से आपको लिखना है। आगे आपको लिखना है कि पोलिशोफिनिया आपका कुछ इस तरीके से होता है स्टूडेंट। देखिए आपका पोलिशोफिनिया आपका आपको चित्र प्रोवाइड करवाया गया, आप इसे समझ सकते हैं या फिर आप इसका चित्र बना भी सकते हैं अपने अनुसार। इसके आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना देखिए इसमें प्रजनन और इसका जीवन चक्र आपको कुछ इस तरीके से लिखना है। लाल शैवाल के जीवन चक्र में तीन चरण होते हैं। त्रिफेसिक में पोलोसिफिनिया एक प्रकार के अनुक्रम होते हैं। आपको आगे लिखना है जेमेटेजियल और देखिए कार्पो कार्पोन्जियल और देखिए आपको टेट्रा प्रोएंटेजियल चरणों। जी हाँ, आपके इसके तीन चरण होते हैं। आगे आपको लिखना है नर अणुगत पौधे और नर जो है मैगेफाइट्स शुक्राणु पैदा करते हैं और मादा पौधे मादा जो है मैगेफाइट्स कार्पोगोनियम अणुगतित कार्पोनियम का उत्पादन करते हैं जो मूल मादा पौधे से जुड़ा रहता है। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है, वीडियो को आप इसको आंसर लिख सकते हैं पूरा। निषेचन के बाद द्विगुणित नाभिक एक सहायक सेल के साथ माइग्रेट और फ्यूज करता है। संलयन और विकास की एक जटिल श्रृंखला का अनुसरण किया जाता है क्योंकि द्विगुणित युग्म कार्पोस्पोरोफाइट बनने के लिए विकसित होता है। यह जीवन चक्र का एक अलग चरण है और मादा पर पूरी तरह से परजीवी है। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है, यह मूल मादा की अणुदित अणुणित पेरिकाइफ पेरिकार्प से घिरा हुआ है। जारी होने के बाद दही कार्पोस्पोरेंगियम से उत्पादित द्विगुणित कार्पोस्पोर गैर प्रेरक होते हैं। वे गेमेटोफाइट से के समान फिलामेंट डिस्पोलाइट पौधों को बनाने और विकसित करने के लिए बढ़ते हैं। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है, देखिए इस प्रकार के द्विगुणित पौधे टेट्रास्पोराइट जो वयस्क होने पर अर्धसूत्री विभाजन के बाद चार बीजाणु पैदा करते हैं। ये देखिए बीजाणु बस जाते हैं और नर मादा पौधे बन जाते हैं और इस प्रकार को चक्र को पूरा करते हैं। इस तरीके से आपको पेनिसिलिन आपको इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर टू का आंसर पूरा कंप्लीट यहाँ तक लिख लेना है। यदि क्वेश्चन के आंसर में डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। चलते हैं अपने next question, question number three की तरफ। आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री के अथवे का आंसर हमने यहाँ प्रोवाइड करवाया आपको, तो कुछ इस तरीके से पक्षीनिया के बारे में आपको लिखने को कहा गया था। आपको इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री के अथवे का आंसर लिखना है। देखिए देख लेते हैं, आपको लिखना है पक्षीनिया की कुछ प्रजातियां अपने जीवन चक्र को एक ही परपोषी में पूर्ण कर लेती है। इस प्रकार की जातियां एक आश्रयी कहला कहते हैं, परंतु अन्य जातियां जैसे प ग्रेमिनिश अपने जीवन चक्र को दो भिन्न परपोषियों में पूर्ण करती है। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है ऐसे जातियां भिन्नाश्रय कहते हैं। यह जो है मैग्नेरिश का वर्णन किया जा रहा है। पंडित मैग्नेरिश मुख्यतः गेहूं पर काला कीट रोग उत्पन्न करता है तथा इसकी खोज परशुन उन्नीस सौ सत्तानवे ने की थी। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है, देखिए यह कवक अविकल्पी अंतर परजीवी व जो है भिन्नाश्रयी है। इसका प्रा, पर प्राथमिक परपोषी गेहूँ है तथा द्वितीयक वैकल्पिक परपोषी बरबेरी होता है। कवक के जीवन में चक्र में दो प्रवास प्रावस्थाएं होती है। पहला आपका द्विकेंद्रक प्रावस्था जो गेहूं में होती है, दूसरी आपकी अणुगस्त प्रवस्था जो बरबेरी होती है। पक्षी अपना जीवन चक्र इन दोनों परपोषी से पूर्ण करता है, में पूर्ण करता है। इस तरीके से आपको लिखना है। आगे आपको लिखना है, देखिए थोड़ा सा आपको जी पंडित ग्रेमिनिस का द्विकेंद्रिक कवक जाल गेहूं के पौधों को संक्रमित कर मुख्यतः पत्ती स्तंभ पर्णच्छद वतुष अंतरकोशीय अवकाश में एकत्र हो जाता है। धीरे धीरे जो है आपको लिखना है कवक जाल उपचिव क्षेत्र में अनेक ऊर्ध्व कवच के तंतुओं का निर्माण कर देता है। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है प्रत्येक कवक के शीर्ष पर एक द्वि द्विकेंद्रकी यूरोडोबीजाणु बनता है। इसका प्रकार समूह में अनेक यूरोडो बीजाणुओं का निर्माण हो जाता है। यूरोबीजाणुओं को इस समूह को यूरोडोसोरस कहते हैं। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री के अथवे का आंसर चल रहा है आपके। आगे लिखना है पौधे के विभिन्न अंगों में जहाँ जहाँ यूरोडोरिस होता है वहाँ बर बसंत ऋतु के में अंत में महा मा, मार्च माह में रोग के लक्षण प्रकट होने लगते हैं। यूरोडोरिस यू, यू, यूरिडोसोरस के अंदर बाहर त्वचा पर दबाव उत्पन्न करते हैं, इस कारण उन स्थलों पर झीरी या फेफड़े बन जाते हैं। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना देखिए रोग के लक्षण फलस्वरूप पत्तियों पर्णदंड पर्णछंद पर लाल भूरी पीटिकाओं पीटिकाओं या धारियां सी दिखाई देती है। पीटिकाओं ऊर्ध्वाधर दिशा में आयत रूप की होती है तथा इन शिराओं के मध्य स्थित होती है। इस अवस्था को लाल कीट अवस्था कहा जाता है। यूरोडो बीजाणु यूरो यूरिडो बीजाणु अंततः इन झिरियों के द्वारा बाहर आ जाते हैं। इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद देखिए आपको कुछ इस तरीके से ये होता है आपका। तो देखिए इस तरीके से हमने आपको चित्र प्रोवाइड करवाया। तो देखिए बच्चों इस तरीके से आपको यहाँ तक जो है आपको चित्र प्रोवाइड करवाया। इसको देखकर आप समझ सकते हैं ये प्रक्रिया कैसे होती है और जो है आपको इस तरीके से यहाँ तक कर लेना है। तो देखिए यदि आप चित्र बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, साथ ही आप जो है इसको जो है यहाँ तक जो ये नहीं बना भी सकते। तो चलिए देख लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका यहाँ पर कंप्लीट होता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। स्टूडेंट्स आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में आपको ब्रायोफाइटा, जी हाँ ब्रायोफाइटा जिसे हिंदी में हम हरिता कहते हैं, उसको जो आपके बारे में आपको पूछा गया था उसका आंसर आपको लिखना था क्वेश्चन नंबर फोर में, हाँ, ब्रायोफाइटा के बारे में। तो चलिए पूरा आंसर तो क्वेश्चन नंबर फोर का हम देख लेते हैं। आपको लिखना है हरिता या मॉस अनु अनु अपुष्पक, जी हाँ हरिता या मॉस या फिर आपको ब्रायोफाइटा अपुष्पक पादप ब्रायोफाइटा के वर्ग से प्रचलित पौधों में वास्तविक जड़ों का अभाव रहता है। यह सामान्यतः एक से दस सेंटीमीटर लंबा होता है। यह सायादार और नम जगहों पर समुद्री में उगता है। यह बिना जड़ के जड़ का पौधा है। इसकी जो बारह सौ से अधिक प्रजातियां हैं जाती हैं। आगे आपको लिखना देखिए।
कुछ इस तरीके से देखिए स्टूडेंट्स आपका ये चीज़ जो है आपका जो है आप समुद्री जल में उगता है जिसकी जड़ें नहीं होती। आपको देखिए इस तरीके से आपको समझ लेना है, आपके समझने के लिए आपको चित्र प्रोवाइड किया गया। आगे आपको देख लेना है, देखिए आपको लिखना है ब्रायोफाइटा के एक वर्ग मशाई या ब्रायोपासिडा के अंतर्गत लगभग चौदह हजार जातियाँ पाई जाती है। ये पृथ्वी के हर भाग में पाए जाते हैं। ये छाया तथा सर्वदा नम स्थानों के पेड़ में छाल चट्टानों आदि पर उगते हैं। इनके मुख्यतः उदाहरण स्फेंगम जो यूरोप पीठ में उगता है, एंट्रिया फ्यूरेनिया। आगे आपको लिखना है देखिए पॉली पोलो पॉली ट्राई बारबुला सो इत्यादि है। देखिए इस तरीके से आपको लिखना है। इसका तो थोड़ा आपको देखिए थोड़ा सा और वर्णन करना है परिचय करके। मांस एक छोटा सा देखिए एक छोटा सा एक दो सेंटीमीटर ऊंचा पौधा है यह। यह मात्र आपको आएगा, यहाँ मात्र आपको लिखना है मात्र ये एक छोटा सा यह दो सेंटीमीटर ऊंचा पौधा है। इसमें जड़े के बजाय मूल मिलास होते हैं, मूला मांस होते हैं जो जल तथा लवण में लेने में मदद कर देता था। पतना मुलायम और हरा हरा होता है। इन छोटी छोटी मुलायम पत्तियां धन घनी की तरह घनी तरह से होती है, घनी तरह से होती है, इस जिसके कारण मांस पौधे का समूह एक हरे मखमल की चटाई जैसे लगता है। जी हाँ, आपको आगे लिखना है स्टूडेंट्स, इसमें प्रजनन के, के हेतु इन पौधों में स्त्रीधानी तथा प्रधानी में नर युग्मक बनते हैं जो इसके बाहर आकार आपको अपनी दो बल जैसी पक्षाभियन सेलिया की मदद से पानी में तैयार कर स्त्रीधानी तक पहुंचते हैं और उसके अंदर मादा युग्मक से मिल जाते हैं। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है देखिए गर्भाधान के पश्चात बीजाणु उद्भिद या कैप्सूल बनता है जिसके अंदर छोटे छोटे हजारों बीजाणु बनते हैं। ये बीजाणु हवा में तैरते हुए पृथ्वी पर इधर उधर बिखर जाते हैं और एक नए आकार के को जन्म देते हैं। इन्हें प्रथम तंतु कहते हैं। ये जल्द ही नए मांस के पौधे में जन्म देते हैं। इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको देखिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपको पूरा यहाँ तक लिख लेना है। इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट होता है। यदि क्वेश्चन के आंसर में डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव आपका। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव के अंत में मैं आपको मर्सिलिया के बारे में पूछा गया। जी हाँ, आपको जो इसकी प्रक्रिया समझानी मर्सिलिया में जो क्वेश्चन नंबर फाइव के अंत में आपको मर्सिलिया पूछा गया। चलिए इसका आंसर हम देख लेते हैं पूरा। देखिए तो आपको कुछ इस तरीके से लेंगे। मर्सिलिया के स्पोरोकार्प सेम आकार के या अंडाकार होते हैं। ये अपने प्रोड्यूकल के द्वारा पे, पेटाइल से लगे रहते हैं। मार्सेलिया एक विषाणु बीजाणु जो है आपका पौधा है। इसके आगे आपको लिखना है कि इसका अर्थ है कि इसमें दो प्रकार स्पोर्स होते हैं, लघु बीजाणु तथा आपका जो है गुरु बीजाणु। जी हाँ, आपको जो इस तरीके से लिखना है। आगे स्टूडेंट्स आपको लिखना है इसमें इस बात को बताने तथा सहमति रखने वाले वैज्ञानिकों के अनुसार स्पोरोकार्प एक पत्ती या प्रपर्ण फ्रॉन्ड का बदला हुआ जो है फर्टाइल सेगमेंट होता है। इस बात को मानने वाले वैज्ञानिक मुख्यतः जो है आपको गोइबेल जो 1930 के थे, और जो आपका इमेज जो 1936 के पूरी तथा गर्ग जो 1953 एवं गुप्ता जो 1962, गोइबेल जो 1930 के अनुसार स्पोरोकार्प एक फैदे आपका फेर्टाइल लीफेल्ट तथा पिन्ना होता है। इस तरीके से आपको लिखना है। आगे सुन देखिए आपको यहाँ चित्र प्रोवाइड करवाया गया, आपको देखिए इस तरीके से ये आपकी होती है संरचना इसकी मर्सिलिया की, तो इस तरीके से आपको समझ लेना है। यदि आप इसका चित्र बनाना चाहते हैं तो आप जो है बना सकते हैं। आपको इस तरीके से हमने प्रोवाइड कर दिया। मर्सिलिया आपको स्कोरकार्प में अधिकारी प्रकृति में आपको विभिन्न विचार या आपको जो आपको जो आप इस तरीके से इसका जो चित्र बना सकते हैं। आगे आपको लिखना देखिए जॉनसन ने जॉनसन ने पूर्ण पत्तीवाद जो है को प्रताप प्रताप प्रतिपादित किया, जिसके अनुसार स्कोरोकार्प एक ऐसी स्टाइल पत्ती का फुला हुआ भाग होता है जिसके किनारों की कोशिकाएं स्प्रो स्पोरेंजियल एंटीएल के रूप में काम करती है। चार प्रपत्र यह चार पर्णपत्र नहीं बनाती, इनके बाद का आधार विकास की विभिन्न अवस्थाएं हैं। इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको पूरा यहाँ तक क्वेश्चन नंबर फाइव का अथवे का आंसर आपको लिख लेना है। मर्सिलिया में आपको पूरा ये लिख लेना है। तो इस तरीके से आपका आंसर कंप्लीट होता है। यदि किसी भी क्वेश्चन के आंसर में डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। और साथ ही आपके जो सभी पेपर के सॉल्यूशन हमारे इस चैनल पर अपलोड किए जा चुके हैं और कुछ किए जा रहे हैं, तो उन्हें देखने के लिए जो किए जा चुके हैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिंक आपको दिया हूँ, वहाँ क्लिक करके आप सारे क्वेश्चन पेपर जो अपलोड हो चुके हैं उनके आंसर आप कर सकते हैं। साथ ही आगे भी आपके इसी तरीके से स्टूडेंट आपको क्वेश्चन के आंसर प्रोवाइड करवाए जाएंगे, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और साथ ही इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ आपको आपके सारे क्वेश्चन पेपर के आंसर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। साथ ही हो सकता है कि हम आपको वहाँ पीडीएफ प्रोवाइड कर दें, हो सकता है। तो उम्मीद है बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ। जब तक टेक केयर, जय हिंद, बाय बाय।